मेरे पास ना इस वक्त पाँच लाख रुपए के लगभग की एक रकम पड़ी हुई है और मैं सोच रहा हूँ कि इन पैसों को ना कहीं इन्वेस्ट कर दूँ, क्योंकि अभी क्या है ना टाइम बहुत अच्छा है। एक तरफ जहाँ पोस्ट ऑफिस के सभी स्कीमों के इंटरेस्ट रेट्स बढ़ा दिए गए हैं, तो वहीं दूसरी तरफ जितने भी सरकारी बैंकों के Fixed Deposit Schemes हैं तो उनके इंटरेस्ट रेट तो पहले से ही बढ़े हुए थे। तो ऐसे में मेरे जैसा आदमी जो कि हमेशा उन्हीं जगहों पे अपना पैसा इन्वेस्ट करना पसंद करता है जहाँ पे रिस्क का लेवल लगभग लगभग ना के बराबर हो और रिटर्न्स भी ठीक ठाक मिल जाए, तो मेरे जैसे आदमी के लिए तो ये गोल्डन चांस है, गोल्डन टाइम पीरियड है। तो मैं भैया इस चांस को मिस बिल्कुल भी नहीं करने वाला, क्योंकि कौन जानता है कि पाँच छः महीने के बाद फिर से जो इंटरेस्ट रेट्स बढ़े हैं अभी ये धीरे धीरे करके डिक्रीज होना शुरू हो जाए। तो मैं इसमें इन्वेस्ट तो करूँगा, लेकिन पता है यहाँ पे ना एक छोटी सी प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये है कि एक दो स्कीमों के तो इंटरेस्ट रेट बढ़े नहीं है कि मैं उसी में अपना पैसा इन्वेस्ट कर देता, एक साथ कई सारे स्कीमों के जो इंटरेस्ट रेट्स है वो बढ़ा दिए गए हैं। तो ऐसे में ना मेरे लिए ये डिसाइड कर पाना थोड़ा मुश्किल हो रहा है कि मैं अपना पैसा किस स्कीम में इन्वेस्ट करूं, क्योंकि देखो अगर मैं अपना जो पा-, पाँच लाख रुपए मेरे पास पड़े हुए हैं, अगर मैं उन पैसों को सभी जगहों पे इन्वेस्ट कर दूंगा थोड़ा थोड़ा करके, तो फिर कुछ खास फ़ायदा होगा नहीं, है ना, क्योंकि किसी में कम मिलेगा किसी में ज़्यादा मिलेगा, तो ऐसे में तो मेरा नुकसान ही हो जाएगा अल्टीमेटली। तो मैं ये चाहता हूँ कि मेरा पैसा ना किसी एक ऐसी स्कीम में इन्वेस्ट हो जाए जिसमें सबसे ज़्यादा ब्याज मिल रहा हो, सबसे ज़्यादा प्रॉफिट कमाने का मौका मिले। लेकिन समझ नहीं आ रहा कि ऐसी स्कीम का पता कैसे चलेगा। तो अगर आपकी भी यही प्रॉब्लम है, आपके मन में भी कुछ इसी प्रकार की दुविधा है, तो ऐसे में आज की इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को पोस्ट ऑफिस के सभी स्कीमों को सरकारी बैंकों के Fixed Deposit Schemes के साथ आपस में compare करके ये बताने वाला हूँ कि किस स्कीम में आप एक बार में एक Lumpsum Amount Invest करके सबसे ज़्यादा प्रॉफिट, सबसे ज़्यादा ब्याज कमा सकते हैं। तो आप बस इस वीडियो में अंत तक बने रहें। नमस्कार, मेरा नाम है रजनीश झा और आप देख रहे हैं आपका चैनल Money Upay, एक कदम अमीरी की ओर। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, जब भी आप पोस्ट ऑफिस की स्कीमों में इन्वेस्ट करने का सोचते हैं तो आपके सामने ना कुल मिला के टोटल नौ ऑप्शंस आ जाते हैं और उन सभी नौ ऑप्शंस के जो नाम है ना वो इस वक्त आप अपने स्क्रीन पे भी देख रहे होंगे और बाजू में आपको जो नई ब्याज की दरें हैं तो वो भी लिखी हुई मिल जाएंगी। अब देखिए, ये जो सभी नौ स्कीमें हैं इनमें से ये जो आ, महिला सम्मान वाली स्कीम है, senior citizen savings scheme है और सुकन्या समृद्धि योजना स्कीम है ना, तो इन तीनों को आज की इस वीडियो में हम डिस्कस नहीं करेंगे। कारण ये है कि इन तीनों स्कीमों में ना हर कोई इन्वेस्ट नहीं कर सकता। महिला सम्मान वाले में आ, सिर्फ और सिर्फ लेडीज़ इन्वेस्ट कर सकती हैं। senior citizen savings scheme में सिर्फ और सिर्फ जो बुजुर्ग व्यक्ति हैं जिनकी उम्र साठ वर्ष से ज़्यादा की है सिर्फ वही इन्वेस्ट कर सकते हैं। और ये जो सुकन्या समृद्धि योजना है इसमें सिर्फ और सिर्फ जो गर्ल चाइल्ड होती हैं सिर्फ उन्हीं के नाम पर इन्वेस्ट किया जा सकता है। तो कहने का मतलब ये है कि इन स्कीमों में ना हर कोई इन्वेस्ट नहीं कर सकता, ये स्कीमें सभी के लिए नहीं बनी है। तो इसलिए ना आज की इस वीडियो में हम डिस-, आ, इन तीनों स्कीमों को डिस्कस नहीं करेंगे, क्योंकि देखिए आज की इस वीडियो का ना मेरा टारगेट सिर्फ इतना ही है कि मैं उस स्कीम के बारे में आप सभी को बताऊं जिसमें आपको सबसे ज़्यादा ब्याज भी मिले और उसमें हर कोई इन्वेस्ट भी कर सके, एलिजिबिलिटी जो क्राइटेरिया है ना उसका कोई इशू ना आ जाए इन्वेस्ट करते टाइम, ठीक है। तो इसीलिए आज की इस वीडियो में हम इन तीन स्कीमों को डिस्कस नहीं करेंगे।
अब इसके बाद में जो इन नौ में से जो छः स्कीमें बच जाती हैं, तो इन सभी छः स्कीमों में से जिन स्कीमों में आपको सबसे ज़्यादा ब्याज कमाने का मौका मिलेगा उन स्कीमों के नाम है NSC यानी कि national savings certificate, जिसमें आपको 7.7 परसेंट का ब्याज मिल जाता है। दूसरे नंबर पे आता है आपका Kisan Vikas Patra, जिसमें आपको 7.5 परसेंट का ब्याज देखने को मिल जाता है। और तीसरी और आखिरी स्कीम है हमारी पोस्ट ऑफिस की पाँच साल वाली टाइम डिपॉजिट स्कीम, इसमें भी आपको Kisan Vikas Patra की तरह ही 7.5 परसेंट का जो ब्याज है वो कमाने का मौका मिल जाता है। अब देखिए ये जो तीनों स्कीमें हैं ना, तो इसमें ये जो आखिरी की दो स्कीमें हमारी Kisan Vikas Patra और पोस्ट ऑफिस की पाँच साल वाली टाइम डिपॉजिट स्कीम, तो इन दोनों स्कीमों का ना इंटरेस्ट रेट भले ही सेम है 7.5 और 7.5 का, लेकिन इन दोनों में ना एक फ़र्क है। फ़र्क ये है कि ये जो पोस्ट ऑफिस की टाइम डिपॉजिट स्कीम है ना, तो इसमें आपको जो कंपाउंडिंग का इफेक्ट है ना वो उतना देखने को नहीं मिलता जितना कि आपको Kisan Vikas Patra में देखने को मिलता है, ठीक है। क्योंकि पोस्ट ऑफिस का ये जो पाँच साल वाला टाइम डिपॉजिट स्कीम है, इसमें तो आपको हर साल ब्याज का पैसा मिल जाता है, तो वो री इन्वेस्ट तो हो नहीं पाता। तो जब वो री इन्वेस्ट नहीं हो पाता तो उसके ऊपर जो ब्याज आपको मिलना चाहिए था उसका जो लॉस है ना वो आपको झेलना पड़ जाता है। तो इसकी वजह से आप अगर इसमें अपना पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो थोड़ा ब्याज आपको कम मिलेगा इस Kisan Vikas Patra के कंपैरिजन में, क्योंकि Kisan Vikas Patra में क्या है आपको रेगुलर बेसिस पे तो कुछ नहीं मिलेगा, जब स्कीम मैच्योर होगी तो उसी टाइम आपको इकट्ठा सब कुछ जोड़ जाड़ के दे दिया जाएगा। तो उसमें आपको आ, आपका जो ब्याज का पैसा हर साल बनेगा तो वो री इन्वेस्ट हो जाएगा और उसके ऊपर भी फिर ब्याज मिलेगा, तो वहाँ पे कहीं ना कहीं ना आपको थोड़ा ज़्यादा ब्याज कमाने का मौका मिल जाता है। तो इसीलिए ना आज की इस वीडियो में जो पाँच साल वाली टाइम डिपॉजिट स्कीम है ना, इसको भी हम डिस्कस नहीं करेंगे, क्योंकि इसमें हमें स्टार्टिंग में ही पता है कि हमें थोड़ा कम ब्याज देखने को मिलेगा, ठीक है। तो डिस्कस हम किनको करने वाले हैं, सिर्फ और सिर्फ पोस्ट ऑफिस की दो ही स्कीमों को, एक है आपका NSC और दूसरा है आपका Kisan Vikas Patra, क्योंकि इन दोनों स्कीमों का जो ब्याज, जो इंटरेस्ट है वो भी काफ़ी अच्छा है। एक में 7.7 परसेंट है, एक में 7.5 परसेंट है, और दोनों में ही जो कंपाउंडिंग का जो आ, आ, जो बेनिफिट होता है वो भी आपको देखने को मिल जाता है। और प्लस दोनों स्कीमों का जो टाइम पीरियड है वो भी ठीक ठाक है। जहां NSC पाँच साल के लिए है, पाँच साल की स्कीम है, वहीं दूसरी तरफ ये जो आ, Kisan Vikas Patra है ये नौ साल और सात महीने के लिए, तो टाइम पीरियड भी दोनों का ठीक ठाक है। अब इसके बाद बात करते हैं सरकारी बैंकों के Fixed Deposit Schemes के बारे में। तो देखिए आज की इस वीडियो में ना हम जिन FD स्कीम्स की बात करने वाले हैं वो FD स्कीम्स है क्यूमुलेटिव वाली एफडीज, ठीक है। क्यूमुलेटिव का मतलब हो गया कि इसमें आपको रेगुलर बेसिस पे कोई ब्याज नहीं मिलेगा, जो भी ब्याज की रकम होगी ना वो आपको मैच्योरिटी के टाइम में एक साथ प्रिंसिपल अमाउंट वाले के साथ मिल जाएगी, ठीक है। इसका देखिए क्यूमुलेटिव वाले का एडवांटेज यही होता है, जैसे मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले भी बताया था आ, Kisan Vikas Patra में कि भाई इसमें आपका पैसा जो है वो री इन्वेस्ट हो जाता है, जो सॉरी पैसा कह रहा हूँ, जो ब्याज आपको मिलता है वो री इन्वेस्ट हो जाता है और फिर उसके ऊपर भी आप ब्याज कमा लेते हैं, तो उसमें थोड़ा ज़्यादा ब्याज मिलता है। तो इसीलिए या आ, फिर से मैं एक बार रिपीट कर दूं कि आज की इस वीडियो में हम सरकारी बैंकों की जो क्यूमुलेटिव FD स्कीम्स होती हैं सिर्फ और सिर्फ हम उसी को डिस्कस करने वाले हैं। जिन स्कीमों में आपको जिन Fixed Deposit Schemes में आपको रेगुलर बेसिस पे ब्याज मिलेगा उसको डिस्कस नहीं करने वाले। तो ये बात क्लियर है। अच्छा, अब इसके बाद देखिए, क्योंकि हमको ना सरकारी बैंकों के Fixed Deposit Schemes को और ये जो पोस्ट ऑफिस की दो स्कीमें हैं NSC और Kisan Vikas Patra, इनको आपस में compare करना है, तो इसीलिए ना टाइम पीरियड का भी थोड़ा ध्यान रखना ज़रूरी है। अब क्योंकि NSC पाँच साल की स्कीम है, तो जब हम इसको सरकारी बैंकों के Fixed Deposit Schemes के साथ compare करेंगे ना, तो वहाँ पर भी हम पाँच साल का ही टाइम पीरियड वाला जो FD है ना, सिर्फ उसी को देखेंगे। और Kisan Vikas Patra क्योंकि एक नौ साल सात महीने की स्कीम है, मतलब लगभग लगभग हम मान के कह सकते हैं कि चलो दस साल मान लेते हैं कि दस साल के आसपास की स्कीम है, तो इसीलिए सरकारी बैंकों के Fixed Deposit Schemes में भी ना जो दस साल वाली FD होगी हम सिर्फ और सिर्फ उसी को compare करेंगे, ठीक है। तो आप जैसे एक साल वाली FD या दो साल वाली FD, तो उनको हम इस वीडियो में डिस्कस नहीं करने वाले। और देखिए, एक बात यहाँ पे आपको और भी समझनी चाहिए कि अगर ना आप ज़्यादा ब्याज कमाना चाहते हो, ठीक है, तो थोड़ा सा आपको पाँच से पाँच दस साल का इंतज़ार तो करना ही चाहिए। साल दो साल में आप कितना ही कमा लोगे। मान लो आपने दस लाख रुपए भी इन्वेस्ट कर दिए, तो एक साल में अगर आपको आठ परसेंट का कोई दे भी रहा है इंटरेस्ट, तो सत्तर कितना होगा, अस्सी हज़ार के आसपास ही तो बनेगा ना वो। वही पैसा अगर आप पाँच साल के लिए रख दोगे तो आपको एक अच्छा खासा मोटा अमाउंट मिल जाएगा। तो इसीलिए अगर आप ज़्यादा इंटरेस्ट कमाना चाहते हैं, ज़्यादा ब्याज, ज़्यादा रिटर्न कमाना चाहते हैं, तो आपको थोड़ा बहुत वेट तो करना ही पड़ता है। साल दो साल में कुछ मिलता नहीं है, ठीक है ना। तो अब मैं उम्मीद करता हूँ कि अब सारी बातें आपको क्लियर हो गई होंगी कि पोस्ट ऑफिस की हम किन स्कीमों को compare करने वाले हैं सरकारी बैंकों के Fixed Deposit Schemes के साथ, और सरकारी बैंक के FD में भी किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है, ये सारी बातें अब क्लियर हो। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो देखिए, अब बात करेंगे इस वीडियो के मेन मुद्दे के बारे में, यानी कि अब हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि इस NSC, Kisan Vikas Patra और सरकारी बैंकों के जो पाँच साल और दस साल के Fixed Deposit Schemes हैं, तो उनमें से कौन सी स्कीम आपके लिए सबसे ज़्यादा फायदेमंद है, किस स्कीम में इन्वेस्ट करके आप सबसे ज़्यादा ब्याज, सबसे ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो चलिए इस चीज़ को एक छोटे से एग्जाम्पल की मदद से समझ लेते हैं। तो देखिए, इस एग्जाम्पल को अच्छे से समझने के लिए हम इस एग्जाम्पल को ना दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। जो पहला वाला पार्ट है वो उन लोगों के लिए होगा जो कि अपना पैसा सिर्फ और सिर्फ पाँच सालों के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं, और वहीं दूसरी तरफ दूसरा जो पार्ट है वो उन लोगों के लिए होगा जो अपना पैसा दस सालों के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे उन लोगों के बारे में जो कि अपना पैसा पाँच सालों के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं। तो देखिए, मान लेते हैं कि आप ना पाँच लाख रुपए के लगभग की एक रकम पाँच सालों के लिए NSC की इस स्कीम में इन्वेस्ट करते हैं, तो ऐसे में 7.7% के ब्याज के हिसाब से आपको मैच्योरिटी के टाइम पे ना जो टोटल रकम मिलेगी वो रकम होगी कुछ सात लाख चौबीस हज़ार पाँच सौ सत्रह रुपये के लगभग की। यानी कि आप इस स्कीम के जरिए जो ब्याज कमाएंगे ना टोटल, वो ब्याज होगा दो लाख चौबीस हज़ार पाँच सौ सत्रह रुपये के लगभग का। अब इसके बाद अगर आप इसी पाँच लाख रुपए को किसी सरकारी बैंक के Fixed Deposit Scheme में पाँच सालों के लिए अगर इन्वेस्ट करते हैं, आ, तो मैं यहाँ पे आपको आ, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जो ब्याज आप कमाएंगे ना आ, वो कुछ साढ़े छः परसेंट के लगभग का होगा। देखिए, मैंने कई सारे जो सरकारी बैंक के Fixed Deposit Schemes के जो इंटरेस्ट रेट थे पाँच साल के लिए और दस साल के लिए, वो मैंने चेक किया ना, जैसे SBI हो गया आपका, PNB हो गया, बैंक ऑफ बड़ौदा, केनरा बैंक, तो इन सभी में मुझे मैक्सिमम साढ़े छः परसेंट के लगभग का ही ब्याज देखने को मिला। खाली एक यूनियन बैंक ऑफ इंडिया था जिसमें मेरे को सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट का जो ब्याज है वो देखने को मिला। अदरवाइज़ मुझे साढ़े छः परसेंट के आसपास का ही जो ब्याज है वो देखने को मिला है मैक्सिमम जगहों पे। हो सकता है कि जब ये वीडियो अपलोड हो तो थोड़ा बहुत ब्याज बढ़ जाए, लेकिन बहुत ज़्यादा जो है बढ़ने की उम्मीद नहीं है, वो इसी के आसपास रहेगा। तो पाँच साल के लिए किसी सरकारी बैंक की FD में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं अपने पाँच लाख रुपए को, तो साढ़े छः परसेंट के इंटरेस्ट के हिसाब से मैच्योरिटी के टाइम पे जो रकम आपको मिलेगी वो रकम होगी कुछ छः लाख नब्बे हज़ार दो सौ नौ रुपये के लगभग का, ठीक है। आ, तो यहाँ पे अगर हम compare करके देखें आ, इसको NSC के साथ, तो क्लियर कट आप देख पा रहे होंगे कि जो टोटल मैच्योरिटी अमाउंट है उसमें कितना डिफरेंस है। जहां NSC में आपको कुछ सात लाख चौबीस हज़ार के आसपास मिल रहा था, वहीं इस वाले पाँच साल की सरकारी बैंक की FD में आपको छः लाख नब्बे हज़ार रुपये के आसपास की एक रकम मिल रही है। और अगर हम सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट के हिसाब से भी कैलकुलेट करें, जो कि आपको यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में मिल जाएगा, तो उसमें भी आपको कोई बहुत ज़्यादा नहीं मिलेगा, उसमें भी आपको मिलेगा कुछ छः लाख नाइन्टी सेवन थाउजेंड के आसपास में। तो ये भी कम है NSC के उस टोटल मैच्योरिटी अमाउंट से। तो कुल मिला के हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि अगर पाँच सालों के लिए आपको इन्वेस्ट करना है अपना पैसा, एक Lumpsum Amount कहीं पर इन्वेस्ट करना है, किसी सेफ जगह पे इन्वेस्ट करना है और अच्छे रिटर्न्स भी कमाने हैं, तो आपके लिए ना NSC जो है वो एक बेस्ट ऑप्शन है। अब इसके बाद अगर आप 10 सालों के लगभग के लिए अपना पैसा अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो ऐसे में Kisan Vikas Patra जो कि 9 साल और 7 महीने की Scheme है, तो इसमें साढ़े सात परसेंट के ब्याज के हिसाब से मैच्योरिटी के टाइम पे आपके जो 5 लाख रुपए हैं वो सीधा कन्वर्ट हो जाएंगे 10 लाख रुपए में, यानी कि आप इस Scheme के जरिए 5 लाख रुपए के लगभग का जो एक ब्याज है वो कमा लेंगे। अच्छा, अब इसी पाँच लाख रुपए को अगर आप 10 साल के लिए किसी सरकारी बैंक की FD में इन्वेस्ट करते हैं, तो वो साढ़े छः परसेंट के इंटरेस्ट के हिसाब से आपको जो टोटल मैच्योरिटी पर रकम मिलेगी वो रकम होगी कुछ नौ लाख बावन हज़ार रुपये के लगभग की। और सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट के हिसाब से अगर हम देखें तो रकम बनेगी कुछ नौ लाख इकहत्तर हज़ार रुपये के लगभग की। तो चाहे आप अपना पैसा इन्वेस्ट करें पाँच सालों के लिए या फिर चाहे आप अपना पैसा इन्वेस्ट करें दस सालों के लिए, दोनों ही सिचुएशन में जो पोस्ट ऑफिस की स्कीमें हैं वही आपके लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो national saving certificate, Kisan Vikas Patra और सरकारी बैंकों के Fixed Deposit Scheme में से कौन सी Scheme आपके लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद है, मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस बात को काफ़ी अच्छे से समझ गए होंगे। तो जो लोग एक बार में एक Lumpsum Amount किसी ऐसी जगह पे इन्वेस्ट करना चाहते हैं जहां पे रिस्क का लेवल लगभग लगभग ना के बराबर हो और रिटर्न्स भी काफ़ी अच्छे हों, तो मुझे लगता है कि उन लोगों को इस वीडियो को देखने के बाद अब काफ़ी ज़्यादा एक आइडिया लग गया होगा कि उन्हें अपना पैसा कहाँ पे इन्वेस्ट करना है। तो बस अब इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, जितने ज़्यादा लोगों के साथ हो सके इसे शेयर भी ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें और सब्सक्राइब करते टाइम जो नोटिफिकेशन बेल वाला बटन है ना उसे भी ज़रूर प्रेस कर दें, ताकि जब भी इस वीडियो पे कोई इस तरह की वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आप तक टाइम टू टाइम पहुँच जाए। तो आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Namaste.